पंकज सर लेक्चर के नेक्स्ट लेक्चर में आपका स्वागत है और देखते हैं कि इस प्रश्न में वो हमसे क्या पूछ रहा है और NORCET में इससे रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं। चलिए, तो वो कह रहा है a prothrombin time test should be performed regularly on persons who are taking medication. वो ये कहना चाह रहा है बच्चों कि प्रोथ्रोम्बिन टेस्ट कब किया जाता है, जब व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन सी मेडिसिन ले रहा हो। तो बच्चे आंसर जाएगा इसका, जो इसका आंसर जाएगा वो जाएगा बच्चे वॉरफरिन। क्या जाएगा बच्चे? वॉरफरिन। ये दो क्वेश्चंस हैं जो काफ़ी बार पूछे गए हैं कि वॉरफरिन के लिए कौन सा टेस्ट करते हैं और हिपेरिन के लिए कौन सा टेस्ट करते हैं। चलिए नीचे डिस्कस करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है हमारा, हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो यही है, हमने लिखा हुआ है वॉरफरिन के लिए आप कौन सा टेस्ट करोगे, P T I N R का लेवल चेक करोगे। वॉरफरिन के लिए आप P T I N R का लेवल चेक करोगे और हिपेरिन के लिए आप हमेशा किसका कौन सा टेस्ट करोगे, A P T T test. तो ये दो बातें याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए वॉरफरिन का एंटीडोट बताइए, तो आप वॉरफरिन का एंटीडोट कौन सा बताएंगे, विटामिन के। सो हम लिखेंगे यहाँ पर विटामिन के होता है वॉरफरिन का एंटीडोट। अगला है, अगर वो, हाँ ये वाला जो प्रश्न है ये मौजवी का है। वो कहता है कि एक व्यक्ति जिसको वॉरफरिन चल रही है उसको कभी भी फेनाटोइन उसके साथ ना दें। रीज़न मैंने इसमें मेंशन किया हुआ है बच्चे, क्योंकि वॉरफरिन इनहिबिट करता है मेटाबॉलिज्म। वॉरफरिन क्या करता है बच्चे, इनहिबिट करता है मेटाबॉलिज्म ऑफ फेनाटोइन, जिसकी वजह से हमारे शरीर में, हमारी बॉडी में एक्युमुलेशन हो सकता है फेनाटोइन का। इसीलिए कभी भी वॉरफरिन के साथ फेनाटोइन ना लें, क्योंकि फेनाटोइन का एक्युमुलेशन हो सकता है हमारी बॉडी में, because warfarin क्या करता है, फेनाटोइन के मेटाबॉलिज्म को इनहिबिट करता है। ठीक है, तो ये पॉइंट यहाँ से ध्यान रखेंगे। मॉस्बी का एज it is ये क्वेश्चन यहाँ पर है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन बच्चे ये बनता है कि जब भी आप वॉरफरिन ले रहे हो उसके साथ कभी भी नहीं लिया जाता है क्रैनबेरी जूस। क्यों नहीं लिया जाता है बच्चों? क्योंकि क्रैनबेरी जूस क्या करता है, इनहिबिट करता है किसका mechanism, inhibit the mechanism that metabolize warfarin. उस मैकेनिज्म को इनहिबिट करता है जो किसको मेटाबोलाइज करता है बच्चे, वॉरफरिन को, जिसकी वजह से वॉरफरिन का लेवल बढ़ेगा तो बच्चे आईएनआर का लेवल बढ़ेगा, आईएनआर का लेवल बढ़ेगा तो पेशेंट में किस चीज़ का रिस्क होगा, हेमरेज का। इसीलिए जब भी किसी व्यक्ति को वॉरफरिन चल रही हो उसको क्रैनबेरी जूस नहीं देंगे। ये मॉस्बी का क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये दो क्वेश्चन याद रखिएगा। वॉरफरिन चल रही है तो फेनाटोइन नहीं देंगे, वॉरफरिन चल रही है तो क्रैनबेरी जूस नहीं देंगे। अगला क्वेश्चन, अगली चीज़ बच्चे याद रखिएगा, कभी भी किसी व्यक्ति को अगर वॉरफेरिन चल रही है तो उसको एस्पिरिन ना दें। उसको अगर वॉरफेरिन चल रही है तो उसको एसिटामिनोफेन ना दें। तो बच्चे एस्पिरिन और एसिटामिनोफेन यानी एनसेड्स भी उस पेशेंट को, एनसेड्स भी उस पेशेंट को नहीं देते हैं। क्यों? Because it may potentiate the action of warfarin. वो वॉरफेरिन के एक्शन को बढ़ा सकता है, इसीलिए एस्पिरिन और एसिटामिनोफेन नहीं दी जाती है। That's why they are contraindicated. बच्चे आप जानते होंगे एस्पिरिन का भी क्या होता है, एंटीप्लेटलेट एक्शन होता है। Okay, so that's why they are not given और they are contraindicated with warfarin. ये याद रखिएगा, मॉस्बी से ही ये क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट बच्चे, कभी भी किसी की वॉरफेरिन थेरेपी चल रही हो तो उसका आईएनआर, नॉर्मल आईएनआर गोल यानी कितना मेंटेन होना चाहिए, आंसर जाएगा बच्चे two to three. Normal INR goal कितना होना चाहिए उनका, टू टू थ्री, अगर वॉरफेरिन चल रही हो तो। बच्चे आज जो हमने पॉइंट डिस्कस किए हैं वो ये सात पॉइंट आपको वॉरफेरिन के बारे में याद होने चाहिए, क्योंकि ये सात क्वेश्चन हैं जो वॉरफेरिन के मॉस्बी से बनते हैं। तो अगर आपसे वॉरफेरिन के बारे में पूछा जाए तो मॉस्बी से बनने वाले सारे क्वेश्चन मैंने आपके कवर करवा दिए हैं इस स्लाइड में। तो होपफुली आपको इन क्वेश्चंस के रैशनल्स के साथ आंसर पता चला होगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हुए, ठीक है। तब तक के लिए गुड बाय।